हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। सर्दियाँ चल रही हैं, ऐसे समय में हमारे शरीर को कुछ ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जिससे शरीर में ताकत बनी रहे और गर्माहट भी रहे, जिसे हम सर्दियों में ही खा सकें, जैसे कि गोंद के लड्डू। इन्हें हम सर्दियों में ही बनाते हैं और सर्दियों में ही खाते हैं। इन लड्डुओं को खाने से बॉडी की थकान, सिर दर्द, कमर दर्द और हड्डियों के दर्द में आराम मिलता है। इसलिए ये लड्डू सभी को खाने चाहिए। लड्डू बनाने के लिए कितना क्या सामान चाहिए और कितना लेना है, सबका मेजरमेंट का नाप बताऊंगी। गोंद के लड्डुओं के लिए बहुत ज़्यादा सामान की आवश्यकता नहीं होती है। तो चलिए लड्डू बनाने के लिए हमें ये सब सामान चाहिए। आटा लिया है 500 ग्राम, तो कप के नाप से 2.5 कप है। मखाने लिए हैं 1 कप, एक गोला लिया है, बादाम लिए हैं 250 ग्राम, अखरोट लिए हैं 250 ग्राम, काजू लिए हैं 250 ग्राम, खसखस लिए 100 ग्राम, किशमिश लिए हैं 250 ग्राम, गोंद लिया है 150 ग्राम। दो चीज़ें ऐसी हैं जो मैं यहाँ पर कटोरी में नहीं रखी हैं, बनाते समय उनको आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम गोंद को मिक्सर जार में डालकर दरदरा करेंगे। इस तरह से गोंद को करने से गोंद को सेकने में आसानी रहेगी। गोंद को दरदरा पीस लिया है, अब इसे कटोरी में निकाल लेंगे। अब बादाम को जार में डालेंगे और इनको भी दरदरा पीस लेंगे। बादाम को भी हमने दरदरा पीस लिया है, इन्हें भी कटोरी में निकाल लेंगे। अब काजुओं को जार में डालेंगे और इन्हें भी दरदरा पीस लेंगे। काजुओं को पीस लिया है, इन्हें थाली में डाल देंगे, क्योंकि है ना कटोरी में ये आ नहीं रहे थे, इसलिए सभी चीज़ों को हम थाली में डाल देंगे। अब अखरोट को जार में डालेंगे और इन्हें भी दरदरा पीस लेंगे। अखरोट को भी हमने पीस लिया है, इन्हें भी थाली में निकाल लेंगे। अब जार में खसखस डालेंगे, इसे भी दरदरा पीस लेंगे। खसखस को पीस लिया है, अब इसे भी थाली में निकाल लेंगे और जार में पिस्ता डालेंगे और दरदरा पीसेंगे। पिस्ता को भी हमने पीस लिया है, थाली में निकाल लेंगे। अब गोला को लेंगे और इसके छोटे-छोटे पीस में इसको काट लेंगे। गोला को सीधे ही जार में काट लेंगे और इसे बिल्कुल बारीक पीसेंगे। इस तरह से बड़े-बड़े पीसों में इसको काट देंगे।
गोला को हमने काट लिया है, अब इसे भी बारीक पीस लेंगे। गोला को हमने बारीक पीस लिया है, इसे भी थाली में निकाल लेंगे। अब हमने 100 ग्राम चिरौंजी लिए हैं, इन्हें हम नहीं पीसेंगे, ऐसे ही थाली में डाल लेंगे। और अब हम इन सभी चीज़ों को अब हम सभी चीज़ों के साथ किशमिश भी थाली में डाल देंगे और इस थाली को साइड में रख देंगे। और एक कढ़ाई लेंगे, इसमें मखाने डालेंगे। कढ़ाई पैन जो भी ले रहे हैं वो भारी तले का होना चाहिए। मखानों को ड्राई रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। मखानों को चलाते हुए रोस्ट करेंगे। आपने तरह तरह की वीडियो देखे होंगे, आप सोच रहे होंगे कि हमने कोई भी ड्राई फ्रूट रोस्ट नहीं किए हैं, पर हम इन्हें रोस्ट भी करेंगे और अलग तरीके से मखानों को ऐसे चलाते हुए रोस्ट करेंगे। जब तक कि नमी नहीं निकल जाती तब तक इन्हें ऐसे ही चलाते रहेंगे। इन मखानों को रोस्ट करते हुए दो मिनट हो गई हैं और इनकी नमी भी कम हो गई है। अब इनमें दो चम्मच घी डालेंगे और इन्हें रोस्ट करेंगे। ऐसे मखानों को पहले ड्राई रोस्ट करें और बाद में घी डाल के रोस्ट करते हैं। मखाने अंदर तक अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं और बाद में भी इनमें नमी नहीं आती है। हम हमारे मखानों को चेक करेंगे। एक मखाना लेंगे और दबाकर देखेंगे तो ये मसल रहा है, इसका मतलब हमारे मखाने रोस्ट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मखानों को नीचे उतार लेंगे और बाउल में डालकर इनको ठंडा होने देंगे। तब तक हमारे मखाने ठंडे होते हैं, हम हमारे आटे को सेक लेंगे। उसी भारी तले की कढ़ाई में सेकेंगे जिसमें हमने अभी मखाने सेके हैं। कढ़ाई में मैंने ढाई सौ ग्राम घी डाल लिया है और थोड़ा घी बचा लिया है। जैसे जैसे हम आटा सेकेंगे, ज़रूरत होगी तो डाल लेंगे। हम कढ़ाई में 500 ग्राम आटा डालेंगे और इसको चलाते हुए भूनेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। जब तक कि हमारा आटा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता तब तक इसी तरह से चलाते हुए आटे को भूनते रहेंगे। आटे को चलाने में थोड़ी परेशानी हो रही है, इसलिए थोड़ा सा घी और डालेंगे। गोंद के लड्डुओं में काफ़ी घी लगता है, फिर भी हम इसे बहुत कम घी में लड्डू बनाएंगे।
गोंद को हम अलग तरह से सेकेंगे। हम जिस तरह से गोंद को सेकेंगे उसमें बहुत ही कम मेहनत लगती है। मोटे गोंद को सेकने के लिए पहले कढ़ाई में घी डालो, फिर उसे तलो और पूरा ध्यान रखना पड़ता है कि अंदर तक फूला है या नहीं फूला है। थोड़ा भी कच्चा रह जाता है तो मुंह में टाइट टाइट सा लगता है। और इसमें हम सेकेंगे जिस तरह से गोंद का मोटे रहने का कोई सवाल ही नहीं है। गोंद को सेकने के बाद में कटोरी से या मिक्सी में उसको पीसना पड़ता है तो चारों तरफ घी घी हो जाता है, बहुत सारे बर्तन भी ख़राब हो जाते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है, मेहनत भी कम होती है और गोंद भी अच्छे से सिक जाएगा, ना ही टाइट रहने का डर है, पूरा का पूरा अच्छे से सिक जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अभी हमारे आटे में घी कम लग रहा था और जैसे जैसे आटा सिक रहा है आटे ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है और काफ़ी पतला सा हो गया है। हमारा आटा सिक गया है, गोल्डन हो गया है। अब हम गोंद को लेंगे और आटे में डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके तीन से चार बार में हम गोंद को आटे में डालकर चलाते हुए गोंद को सेकेंगे। तो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा गोंद कितना अच्छा सिक रहा है। गोंद सिक गया है, इसलिए थोड़ा सा और गोंद डाल दिया है और इसको भी इसी तरह से चलाते हुए सेकेंगे। आप देख रहे हैं हमारा गोंद कितना अच्छे से सिक रहा है, जगह जगह हल्का हल्का फूला हुआ है, बाकी का आटे में मिल गया है। आटा भी फूला फूला नज़र आ रहा है। इसी तरह से बचे हुए गोंद को भी डालेंगे और चलाते हुए सेकेंगे। जब तक गोंद अच्छे से नहीं फूल जाता जब तक इसको ऐसे ही चलाते हुए सेकते रहेंगे। इस तरह से गोंद जल्दी ही सिक जाता है वैसे तो घी के साथ, क्यों आटा और घी काफ़ी गर्म है पहले से ही और उसमें बारीक किया हुआ गोंद डालते हैं तो वो जल्दी सिकता है और अच्छा सिकता है। और जगह जगह थोड़ा रह गया है मोटा, वो फूल भी गया है, तो इससे लड्डुओं में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और काफ़ी कुरकुरे भी बनते हैं और खाने में टेस्टी भी लगते हैं। हमारा गोंद अच्छे से सिक गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और कढ़ाई को नीचे उतारेंगे। ड्राई फ्रूट को हमने दरदरा करके थाली में रखा था, उन्हें एक परात में निकाल लेंगे। इससे लड्डू बनाने में आसानी रहेगी। सभी ड्राई फ्रूट्स को हाथ से अच्छे से मिक्स कर देंगे, चारों तरफ मिक्स करके जो हमने आटा सेक कर रखा है उसे इनके ऊपर डाल देंगे, जिससे गरम-गरम आटे में ये ड्राई फ्रूट नीचे की तरफ अच्छे से सिक जाएंगे और इनको थोड़ा मिक्स भी कर देंगे, जो गरम आटे के साथ ही काफ़ी अच्छे सिक जाएंगे, क्यों आटा हमारा काफ़ी गर्म है।
ऐसा करने से हमारे सारे ड्राई फ्रूट तो सिक ही जाएंगे, साथ में ही हमारी जो मेहनत और समय थी वो भी बच गया है। नहीं तो सभी को अलग-अलग सेकना पड़ता और हमारे मखाने भी ठंडे हो गए हैं। अब इन्हें भी हम पीस कर दरदरा कर लेंगे और मखानों को भी दरदरे कर लिया है, इन्हें भी इसी मिश्रण में डालकर मिक्स कर देंगे और इन सब चीज़ों को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। इनको ठंडा होने में कम से कम एक घंटे का समय लगेगा। हमारे मिश्रण को रखे हुए एक घंटा हो गया है और मिश्रण भी ठंडा हो गया है। अब इसे हाथ से अच्छे तरह से मथ लेंगे, जिससे सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएंगी, हमारा मिश्रण सॉफ्ट भी हो जाएगा। इसे इसी तरह से चारों तरफ से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम चीनी बूरे का यूज नहीं करेंगे, इसमें हम देसी खांड का यूज करेंगे। देसी खांड फ़ायदा करती है। हमने हमारे मिश्रण को काफ़ी अच्छे से मथ लिया है। इसको मथते हुए हमें तीन से चार मिनट हो गई हैं। काफ़ी अच्छा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम 300 ग्राम देसी खांड डालेंगे और उसको डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे हमारे लड्डू काफ़ी सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। देसी खांड को हाथ से मथने से क्या होगा कि हमारे लड्डू सॉफ्ट ही बने रहेंगे। जो घी है वो जमता नहीं है और लड्डू सॉफ्ट ही बने रहते हैं। यह मेरा आजमाया हुआ तरीका है। मैं पिछले पैंतीस साल से लड्डू बना रही हूँ। इन लड्डुओं को बनाने में थोड़ी मेहनत तो ज़रूर है, पर टेस्टी बहुत ज़्यादा लगते हैं और हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी भी हैं। ये लड्डू सर्दी से बचाने का काम भी करते हैं और बहुत सारी बीमारियों से हमें बचाते भी हैं। ये लड्डू इस तरह से एक बार आप बना लेंगे तो मुझे ज़रूर याद करेंगे, क्योंकि ये लड्डू सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। तो हमने सभी को अच्छे से मथ लिया है। अब हम इसके लड्डू बना लेते हैं। थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और दोनों हाथों की सहायता से लड्डू बनाएंगे, दबा दबा कर, और गोल कर लेंगे। लड्डू आप अपनी पसंद के अनुसार छोटे बड़े बना सकते हो। देखिए मज़ेदार सा गोंद का लड्डू तैयार है। अब इसे हम प्लेट में रखेंगे। ये केवल हमारे आटे के लड्डू नहीं हैं, हमने इसमें बहुत सारी चीज़ें डाली हैं। ये हमारे गोंद के लड्डू हैं। ये बड़े ही मज़ेदार होते हैं। इन लड्डुओं को काफ़ी दिन तक रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। इन्हें दो से तीन महीने तक रख कर खा सकते हैं।
इन्हें पूरी सर्दियाँ खा सकते हैं। इन गोंद के लड्डुओं को हमने बहुत कम घी में बनाकर तैयार किया है। इन्हें कोई भी खा सकता है। ये बहुत ताकतवर लड्डू हैं। इस तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो लीजिए, हमने सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लिया है। इतनी मेहनत के बाद ये लड्डू बने हैं। तो ऐसे लड्डू आप ज़रूर बनाइए और घर वालों को भी खिलाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हों तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।